मिलिये दुनिया के सबसे अनोके बंदर सिया मांग से ये गेबॉन की ही सबसे बड़ी परजाती है जो एक मीटर तक लंबे और चौद किलो तक वजनी हो सकते हैं और ये इंडोनीशिया, मलेशिया और थाइलेंड के जंगलों में पाए जाते हैं इनकी एक खासियत जो कि इनको अन्य गिबॉन से अलग करती है वो है इनके गले की बड़ी गोल थैली जिसे गुलर सैक कहते हैं ये थैली नर और मादा दोनों में पाई जाती है इसे ये फुला कर अलग-अलग अनोकी आवाजें निकालते हैं पूरी तरीके से फुलाने के बाद ये थैली एक गुबबारे जैसी दिखने लगती है जिसका साइज इनके सर से भी बड़ा हो जाता है इनकी इसी खासियत के कारण इन पर अब खत्रा मड़ाने लगा है ये एक्जोर्टिक पैट लवर्स के बीच काफी फेमस हैं जिसके कारण इनका illegal trade किया जाता है इसके साथ साथ palm oil की बड़ती डिमान के कारण इंडोनेशिया और मलेशिया में जंगलों को काड़ कर palm oil की खेती किया जाने लगा है जिससे इनके प्राकतिक आवाज पर भी खत्रा मड़ाने लगा है इसी खत्रे को देखते हुए IUCN ने सियामंग को अपनी red list में सामिल कर दिया है ऐसे ही डेली इंटरस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब परना न भूलें